तो ये देखिए हमारा मटर के पराठे बनके तैयार हैं, बिल्कुल मुलायम और अंदर से इसका जो टेक्सचर है हरे मटर का, इसमें जो फिलिंग भरी हुई है वो, वो देखिए कितना अच्छा इसका टेक्सचर है।
हेलो फ्रेंड्स, मैं राजीव और राजीव किचन इन्फो आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे मटर के पराठे, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
मटर के पराठे के लिए हमने 200 ग्राम के आसपास मटर लिया है, हरा मटर, और उसे एक मिक्सी जार में इसे पीस लिया है। इसे इतना दरदरा रखना है कि ये ज़्यादा पतला भी ना हो सके और ना ही इसका गोटेदार दाना हो, ताकि ये अच्छे से फिलिंग बन जाए। तो अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें तेल डालेंगे। तेल हमने लगभग दो मीडियम साइज़ के चम्मच से डाला है। उसमें खड़ा जीरा आधी चम्मच और हरी मिर्च दो से तीन हमने काट के डाला है। और इसे रोस्ट करके अच्छे से फ्राई करके हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज हमने एक मीडियम साइज़ का लिया है, उसे बिल्कुल बारीक बारीक काट के इसमें डाला है। तो ये देखिए हमारा प्याज रोस्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक। अदरक हमने एक इंच का टुकड़ा लिया था, उसे कद्दूकस करके इसमें डाला है। आप चाहे तो इसे पीस के भी डाल सकते हैं। तो इसे भूनने के बाद अब हम फाइनली हमने जो मटर मिक्सी जार में पीसा था उसे हम ऐड करेंगे। ये देखिए इस प्रकार का कुछ इसका टेक्सचर है। आपको देखने से पता चल रहा होगा कि, कि कितना इसका दरदरा रखना है। तो ये देखिए हम इसे हाई फ्लेम पे इसे भूनेंगे। तो ये पानी सूखने के बाद अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले में हमने धनिया, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी गरम मसाला, सारे मसाले को हमने लगभग आधी चम्मच के आसपास रखा है। बिल्कुल मसाला हम इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ी थोड़ी करके मसाला डालेंगे। तो ये देखिए हमारा फिलिंग जो है हल्का भुन गया है। तो अब हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे। नमक ऐड करने के बाद हम इसमें हरी धनिया भी इसी स्टेज पे हम ऐड करेंगे इसमें, और इसे भी अब फ्लेम को हम कम करके मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे। तो ये हमारा फाइनली भुन चुका है। और आटा हमने लगभग 300 ग्राम के आसपास लिया था, इसको कि मैंने पहले ही 10 मिनट पहले ही गूँथ के इसे छोड़ दिया था। तो अब हम इस, इसमें फिलिंग डालेंगे। तो इस प्रकार से इसका हम लोई करके कुछ इस प्रकार से हम इसका शेप देंगे। आपको देखने से पता चल रहा होगा कि इस प्रकार से हम इसे बना के इसमें हम फिलिंग डालेंगे। फिलिंग थोड़ा सा आप इसमें ज़्यादा ही ऐड करें ताकि इसका खाने में मज़ा आएगा।
तो इसमें डाल के हम इस प्रकार से इसे बंद करेंगे। बहुत ही मज़ा आता है ये रेसिपी फ्रेंड्स। आप इस रेसिपी को अपने घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करेंगे। तो इसी प्रकार से हमने शेप दे के सारे मटर के पराठे को हमने इसी प्रकार से बनाया है। तो ये देखिए हमारा ये अच्छे से इसमें फिलिंग भी भर दिया हमने। अब हम इसमें आटा लगाकर इसे हम बेल लेंगे। बेलेंगे हम ज़्यादा प्रेस करके नहीं बेलेंगे, हल्के हाथों से बेलेंगे इसे, क्योंकि ज़्यादा हम इसे प्रेस करके बेलेंगे तो इसका फिलिंग निकल जाएगा, तो फिर मज़ा नहीं आएगा। तो ये देखिए हमने फिर से आटा लगा के इसे अच्छे से बेल लिया है। तो ये देखिए हमारा फाइनली मटर का पराठा जो है हमने भर के बेल लिया है। तो एक दूसरे तरीके से हम इसे भर के दिखा रहे हैं आपको। आप इस प्रकार से भी भर सकते हैं। पहले इस लोई को बेल लेंगे हम आटे लगा के, बिल्कुल रोटी के शेप में। उसके बाद इस पर हम फिलिंग डाल के इसको भरेंगे। इसको भरने का इस प्रकार से भी आप भर सकते हैं। हमने दोनों प्रकार से आपको बताया है। आप चाहे तो आपको जैसे सुविधा हो उस हिसाब से आप बनाएं। शेप आप अपने हिसाब से अलग-अलग भी दे सकते हैं। तो इस प्रकार से हमने भर के इसे हमने बेला है। तो इस प्रकार से हम प्रेस करके फाइनली इसमें आटे लगा के इसे भी बेल लेंगे। तो इसी प्रकार से हमने सारे मटर के पराठे को हमने बेल लिया है। तो ये देखिए, तो अब हम इसे तवे पे पकाएंगे। तो उसके लिए हमने तवा लिया है। तवा को हीट करने के बाद हम इसमें डालेंगे। तो ये देखिए हमने डाला है और एक तरफ हमारा सिक चुका है, तो दूसरी तरफ भी हम इसी प्रकार से इसे पकाएंगे। आप किनारे को हल्का सा प्रेस करके भी इसे पका सकते हैं ताकि किनारा थोड़ा सा जो कच्चा रह जाता है वो अच्छे से पक जाए। तो ये हमारा पक चुका है। अब हम इसमें थोड़ी सी तेल लगा के, आप चाहे तो यहाँ पे तेल की जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने यहाँ सरसों तेल का इस्तेमाल किया है। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी मटर के पराठे फूले हैं। ये देखिए, आप भी इस प्रकार से बनाएंगे तो आपका भी मटर पराठा इस प्रकार से फूलेगा। ये देखिए, है ना, बिल्कुल खिली खिली। तो इसी प्रकार से हम एक से दो बार इसे पलट कर अच्छे से पका लेंगे। तो आप इस रेसिपी को गर्मा गर्म अपने घर में सभी फैमिली के साथ ज़रूर सर्व करें।
देखिए हमारा फाइनली मटर के पराठे बन के तैयार है फ्रेंड्स। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो इसी प्रकार से हमने सारे पराठा को भी इसी तरह से पकाया है। तो अब हम प्लेटिंग कर लेते हैं इसे। तो ये देखिए, अब हम इसका बीच का टेक्सचर दिखाते हैं आपको, ये कितनी अच्छी इसमें फीलिंग भरी गई है। तो इसे हम तोड़ के दिखा रहे हैं आपको। तो ये देखिए हमारा कितना अच्छा ये तैयार हुआ है मटर के पराठे। आप इन सर्दियों में इसका आनंद ज़रूर लें। इसका देखिए टेक्सचर कितना अच्छा इसमें फीलिंग भरी गई है।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।